नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं cuet Pathshala, आपसे का बहुत बहुत स्वागत है। अभी हम लोग कंटिन्यूअस हर एक विश्वविद्यालय के course wise unofficial analyse course का वीडियो लेकर आ रहे हैं। मैं वीडियो के कमेंट में देखा, कुछ बच्चों के कमेंट थे कि sir B A L L B Allahabad का आप अभी तक नहीं दिए। सो फाइनली अब हम लोग B A L L B Allahabad का Unofficial कट ऑफ देखेंगे कि आप कितना मार्क्स लाओगे तो आपको Admission मिल सकता है। अभी स्क्रीन पे जो वैल्यू दिख रही है, जो नंबर दिख रहा है, ये लास्ट ईयर का है, यानी ये 2022 का है। और 2022 में जो एग्ज़ाम पैटर्न था वो दूसरा था, ध्यान देना। उस समय जो हमारे पास जीटी के क्वेश्चन होते थे उसमें हमारे पास 60 क्वेश्चन हुआ करता था, ठीक है। तो इस बार से जो उस बार का पेपर है, पेपर लगभग सेम हो सकता है, लेकिन पैटर्न जिसको बोलते हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चन जिसको बोलते हैं, वो थोड़ा सा चेंज रहा होगा। और एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम लोग BHU का, ठीक है, B A L L B, B A L L B का जो Unofficial कट ऑफ है वो अपलोड कर दिए हैं। आप लोग प्लीज़ जाएं और उसको देखें, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा या चैनल के होम पेज पे, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो होंगे वो BHU का भी फॉर्म डाले होंगे। चलिए फिर शुरू करते हैं। देखो, सबसे पहले हम लोग मार-, मार्किंग स्कीम देख लेते हैं, ठीक है। मार्किंग स्कीम जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि, अ, जिससे आपको आइडिया लग जाए कि आपने पेपर जो है वो दिया कितने नंबर में है। लैंग्वेज आया था, ठीक है, CUET के थ्रू पेपर हुआ था, जिसमें 200 मार्क्स आपका लैंग्वेज का, डोमेन का एक लीगल 200, जनरल टेस्ट का 50 क्वेश्चन 250, टोटल हो जाता है 650 मार्क्स। 650 मार्क्स का आपका पेपर जो है वो हुआ था। ये टोटल पूर्णांक है, ठीक है। अब हम लोग आते हैं आपके कट ऑफ जानने से पहले हम लोग थोड़ा सा सीट जान लेते हैं। टोटल जो सीट है आपके लॉ स्कूल में वो है 150 यानी 150। और BHU में अगर इसको देखोगे तो BHU में इसका आधा है 72, ठीक है, 72 सीटें BHU में है, 150 सीटें वहाँ है। B A L L B थोड़ा प्रोफेशनल कोर्स से जो होता है, ठीक है, थोड़ा क्या पूरा, और इसलिए इसकी सीटें हमेशा देखा हूँ हर यूनिवर्सिटी में लगभग कम रहता है, जबकि विश्वविद्यालय को सोचना चाहिए कि ये सीटें बढ़ानी चाहिए हर किसी को, ठीक है। आइए हम लोग 2023 के Unofficial को देखते हैं। ध्यान देना ये Unofficial कट ऑफ है, ठीक है, Unofficial है। अनरिजर्व जो है वो मैंने काउंट करा है इस बार 520। ध्यान दीजिएगा ये हम लोग नए वाले नंबर के अकॉर्डिंग काउंट कर रहे हैं, ठीक है, नए वाले नंबर के अकॉर्डिंग, क्योंकि नया वाला जो है वो 650 का ही है, इसके पहले वाला 650 का नहीं था, वो ज़्यादा का था। 650 में लगभग 520 लाते हो अगर आप जनरल कैटेगरी से हो तो आपको Admission की संभावना नज़र आनी चाहिए। EWS अगर 500 प्लस में हो तो इसमें संभावना नज़र आनी चाहिए। OBC से 490 हो तो आपको संभावना नज़र आना चाहिए। SC से हो 450 तो आपको संभावना नज़र आना चाहिए।
एसटी से हो तो ध्यान देना कि एसटी एससी ये दोनों थोड़ा सा ना क्या होता है कि डिपेंड करता है कि AU में कितने बच्चे रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि इसमें बच्चे रजिस्ट्रेशन करें, कभी-कभी होता है कि एसटी बच्चे होते ही नहीं है, इसीलिए मैंने देखो यहाँ पे ऑल लिख दिया है कि एसटी के बच्चों को पूरे लोग को ही बुलाया जा सकता है। लगभग 100-150 आया है तो आराम से भाई, अगर एसटी के बच्चा 400 350 है तब तो फिर उनका एडमिशन हो ही जाएगा, उनको घर से उठा ले जाएंगे, समझ रहे हो मेरी बात। सो फाइनली ये रहा आपका category wise unofficial analyse course. अब मुझे कमेंट करके आप जल्दी से बताओ कि कौन-कौन है जो इसमें 500 प्लस में है, कौन-कौन है जो इसमें 300 प्लस में है, कौन-कौन है जो इसमें 200 प्लस में है, और कौन-कौन है जो BHU जाना चाहता है या AU जाना चाहता है। ठीक है, जल्दी जल्दी कमेंट करिए। तो फाइनली आपके डिमांड पे ये वीडियो मैं ले आया और होपफुली ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। और अभी मुझे कमेंट करके बताओ नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए, क्योंकि कंटिन्यूअस मैं Unofficial कट ऑफ वीडियो बना रहा हूँ, हर जगह का पता कर करके। देखो ये मैंने लिस्ट निकाला, यहाँ से लिया डेटा, फिर इस डेटा को मैं क्या किया, फिर इस डेटा को मैंने एनालाइज करके 2023 के लिए कन्वर्ट किया। So finally please everyone do like and do subscribe this channel, like this video. बहुत सारी शुभकामनाएं। सब्सक्राइब जरूर करिएगा क्योंकि आपको ऐसे वीडियो चैनल पे नहीं मिलेंगे कहीं पे, ठीक है, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा।